Hello my dear parents, hope all of you are having a great week. So my dear parents, আমি আজকে আমাদের শেমরক আইসের Hindi My Practice Book থেকে একটা অ্যাক্টিভিটি করাবো। সুতরাং আমি আপনাদের রিকোয়েস্ট করছি My Practice বুকের পেজে কিন্তু ঠিক এইরকমভাবে আমাদের শেমরক আইসের অক্ষরগুলি লিখে দেবেন। এই অক্ষরগুলি দেখে কিন্তু আমাদের শেমরক আইসরা লিখবে। सो my dear flowers, अब आप लोग बताओ कि आप लोग कैसे हो? हम्म, अच्छा, very good. Okay, so flowers बता सकते हो कि आज हम क्या करने वाले हैं? हम्म, आज ना हम Hindi स्वर के कुछ अक्षर लिखना प्रैक्टिस करेंगे। हाँ, अच्छा फ्लावर्स, इसके लिए तो हमें Hindi My Practice Book तो ले आना पड़ेगा, है ना? हम्म, सो ये देखो, यही तो है Hindi My Practice Book, है ना? सो फ्लावर्स, जल्दी से जाकर ये बुक ले आओ और उसके साथ एक पेंसिल और एक इरेजर भी ले आना, ठीक है? चलो,
अभी इस बुक के page number seven nine seventy nine open करना पड़ेगा। Which number is this? मेरे साथ बोलो एक बार। Seven nine seventy nine, right? Okay, very good.
तो आज हम क्या प्रैक्टिस करेंगे? Hindi स्वर के कुछ अक्षर, है ना? अच्छा फ्लावर्स, मुझे ये बताओ कि हम तो इससे पहले आ, अ से आ, बड़ी ऊ तक लिखना प्रैक्टिस किए हैं, है ना? हम्म, सो बड़ी ऊ के बाद क्या आता है, कौन से अक्षर आता है, आपको पता है? हम्म, ए आता है, है ना? ये देखो ए, हम्म, फिर आई, है ना? वेरी गुड। फिर ओ, है ना? फिर औ, हाँ वेरी गुड। फिर औ के बाद क्या आता है आपको पता है? जल्दी से बताओ फ्लावर्स। हाँ वेरी गुड, अम, है ना? फिर आह, ओके वेरी गुड। सो आज हम यही सभी अक्षर लिखना प्रैक्टिस करेंगे। हम्म, सो फ्लावर्स, हम्म, सब लोग जल्दी से तैयार हो जाओ लिखने के लिए, ठीक है? तो चलो फ्लावर्स, एक्टिविटी शुरू करते हैं। हम्म, चलो।
सो my dear flowers, हम्म, अब हम ये सभी अक्षर लिखना प्रैक्टिस करेंगे यहाँ पर, ठीक है? चलो, ये क्या है? ए, फिर आई, फिर ओ, औ, अम, आह, राइट? ओके, चलो सबसे पहले हम फिंगर से ट्रेस कर ले। ओके, कैसे देखो, सबसे पहले खड़ी रेखा, फिर ऐसे एक तिरछी रेखा निकालेंगे, है ना? फिर और एक खड़ी रेखा, फिर ऐसे घुमा देंगे और मात्रा दे देंगे। ये क्या है? ए। फिर चलो आई को ट्रेस करते हैं। हम्म सबसे पहले एक खड़ी रेखा, फिर ऐसे एक तिरछी रेखा निकालेंगे, फिर और एक खड़ी रेखा इसे ऐसे घुमा देंगे, फिर मात्रा दे देंगे, है ना? फिर यहाँ से और एक तिरछी रेखा निकालेंगे, है ना? ये क्या है? आई। फिर ये क्या है? ओ, है ना? चलो इसे भी हम ट्रेस कर ले। कैसे? सबसे पहले एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल निकालेंगे, फिर ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे, फिर यहाँ से एक तिरछी रेखा निकालेंगे, है ना? ओके, ये क्या है? हम्म औ, वेरी गुड। चलो ये भी ट्रेस कर ले फिंगर से। हम्म सबसे पहले एक आधा गोल निकालेंगे, फिर और एक आधा गोल ऐसे करके निकालेंगे, फिर ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे, फिर दो तिरछी रेखा निकालेंगे ऐसे करके, है ना? ओके, फिर ये क्या है? अम, है ना? ये ट्रेस कर ले चलो। हम्म सेम तरीके से एक आधा गोल निकालेंगे, उसे जोड़कर और एक आधा गोल निकालेंगे, फिर ऐसे करके एक खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे, फिर क्या एक बिंदु निकालेंगे, है ना? ओके, फिर ये क्या है? आहा, चलो ये भी ट्रेस कर ले। हम्म सेम तरीके से, है ना? एक आधा गोल निकाल के और एक आधा गोल ऐसे करके निकालेंगे, फिर ऐसे करके दो खड़ी रेखा, फिर मात्रा दे देंगे और दो बिंदु निकालेंगे, है ना? चलो अब पेंसिल ले लो सब, पेंसिल से हम लिखेंगे। ये क्या है? ए, है ना? चलो ए कैसे लिखते हैं आप तो लिख सकते हो, मेरे साथ लिखो। एक खड़ी रेखा निकालेंगे, है ना? फिर ऐसे करके एक तिरछी रेखा निकालेंगे, ऐसे घुमा देंगे, फिर और एक खड़ी रेखा निकाल के ऐसे घुमा देंगे, फिर क्या मात्रा दे देंगे। ये क्या है? ए, है ना? चलो और एक बार लिख लेते हैं। एक खड़ी रेखा, फिर ऐसे एक तिरछी रेखा निकाल के ऐसे घुमा देंगे, फिर और एक खड़ी रेखा, फिर ऐसे घुमाकर और एक मात्रा दे देंगे, है ना? ओके, चलो आप सब भी लिख लो। अभी फ्लावर्स ये क्या है? आई, है ना? ये भी लिख ले चलो। हम्म सेम तरीके से एक खड़ी रेखा, फिर एक तिरछी रेखा निकाल के ऐसे घुमा देंगे, फिर और एक खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर ऐसे घुमाकर मात्रा दे देंगे, है ना? फिर ऐसे करके और एक तिरछी रेखा निकालेंगे, आई, है ना? चलो यहाँ पर भी लिख लेते हैं। सेम तरीके से एक खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर ऐसे करके एक तिरछी रेखा निकालेंगे और ऐसे घुमा देंगे, फिर और एक खड़ी रेखा ऐसे, फिर ऐसे घुमा देंगे, फिर मात्रा दे देंगे और यहाँ से एक और एक तिरछी रेखा निकालेंगे। ये क्या है? आई, है ना? ओके, फिर ये क्या है? ओ, है ना? चलो ये भी ट्रेस कर ले कैसे। हम्म आप लोग तो लिख सकते हो, मेरे साथ लिखो। कैसे फ्लावर्स? एक आधा गोल निकालेंगे, फिर उसे जोड़कर और एक आधा गोल ऐसे निकालेंगे, फिर ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे और यहाँ से एक तिरछी रेखा निकालेंगे, है ना? हम्म चलो यहाँ पर भी लिख लेते हैं। एक आधा गोल निकालेंगे, फिर और एक आधा गोल ऐसे निकालेंगे, ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे और एक ऐसे तिरछी रेखा निकालेंगे, है ना? ये क्या है? ओ। फिर औ लिखते हैं, चलो कैसे? सेम तरीके से फ्लावर्स। हम्म दो आधा गोल निकालना है हमें, है ना? ओके, फिर ऐसे करके हम्म दो खड़ी रेखा निकालना है, फिर मात्रा दे देंगे
और ऐसे करके दो तिरछी रेखा निकालेंगे। ये क्या है? औ, है ना? चलो फिर से लिख लेते हैं। एक आधा गोल निकाल के फिर और एक आधा गोल निकालेंगे, फिर ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे और यहाँ से दो तिरछी रेखा निकालेंगे, है ना? चलो ऐसे करके फ्लावर्स आप लोग भी लिख लो। अभी फ्लावर्स ये क्या है? अम, है ना? चलो सेम तरीके से दो आधा गोल निकालेंगे, है ना? हम्म फिर क्या ऐसे करके एक खड़ी रेखा, फिर क्या मात्रा दे देंगे और एक बिंदु निकालेंगे, अम। फिर से चलो लिख लेते हैं सेम तरीके से फ्लावर्स आप लिख सकते हो, मेरे साथ लिखो। हाँ, ऐसे करके फिर एक खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा देकर एक बिंदु निकालेंगे। सो हमने क्या लिखे? अम, है ना? ओके, अभी फ्लावर्स ये क्या है? आहा। चलो ये भी लिख लेते हैं। हम्म सेम तरीके से फ्लावर्स दो आधा गोल निकालेंगे, है ना? हाँ, फिर देखो मैंने तो लिख ली, फिर ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, है ना? फिर मात्रा दे देंगे और ऐसे दो बिंदु निकालेंगे, ठीक है? चलो फिर से लिख लेते हैं। हम्म दो आधा गोल निकाल के ऐसे करके दो खड़ी रेखा निकालेंगे, फिर मात्रा दे देंगे और दो ऐसे बिंदु निकालेंगे। ये क्या है? आहा, है ना? ओके फ्लावर्स, अभी आपको क्या करना है, ठीक ऐसे ही आपको यहाँ पर भी हम्म सभी अक्षरों को लिखना है, ठीक है? चलो जल्दी से आप लिख लो, ठीक है? चलो।
सो माय डियर फ्लावर्स, आज हमने हिंदी स्वर के कुछ अक्षर लिखना प्रैक्टिस किए हैं, है ना? हम्म अभी आपको क्या करना है, आप घर में भी अच्छे से प्रैक्टिस करना, नहीं तो कैसे याद रहेगा, है ना? हम्म प्रैक्टिस करोगे ना आप? चलो। So my dear parents, I would like to request you to submit this page on the Google Classroom. So my dear flowers, आज के लिए इतना ही, ठीक है? चलो, take care of yourself, love you flowers, bye.